Hey developers, welcome back to my another video. और आज की वीडियो में हम देखेंगे किस तरह से हम किसी भी ओपन सोर्स मॉडल को फाइन ट्यून कर सकते हैं और उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। इस वीडियो में हम प्रॉपर डिटेल्ड स्टेप्स के साथ देखेंगे कि क्या-क्या स्टेप्स रिक्वायर्ड होते हैं मॉडल, किसी भी मॉडल को फाइन ट्यून करने के। तो चलें चलते हैं, शुरू करते हैं। ओके, ये है मेरी सबसे पहले कोड की फाइल जिसमें मैंने fine tune dot DeepSeek dot P Y के नाम से बनाया कि उसमें हम डीपसीक मॉडल को हम फाइन ट्यून करना चाह रहे हैं। और ये मेरा डेटा सेट है। सबसे पहला स्टेप हमारा डेटा सेट को ट्रेन डेटा सेट होगा, विच इज़ दिस सिंटेक्स। तो ये हमारा इसका सिंटेक्स है कि हम सबसे पहले लाइब्रेरी इंपोर्ट की डेटा सेट की और ये हमने यहाँ से अपना डेटा सेट को लोड किया, which is my data set file is this. तो ये मेरा डेटा सेट फाइल का स्ट्रक्चर है जिसमें हमने इनपुट और आउटपुट दोनों प्रोवाइड किए हैं, क्या इसका इनपुट होगा और क्या इसका आउटपुट होगा। तो अब सबसे पहले हम ये इसका फर्स्ट स्टेप है। अब हम चलते हैं इसका सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप हमारा किसी भी मॉडल को लोड करना है और उसको टोकनाइजर को लोड करना है। तो अब हमारे पास मैंने जो मॉडल को लोड किया है वो नाम उसका है DeepSeek-R1 Distill Qwen 1.5 billion parameters पे। तो अब यहाँ पे ये देखिए, ये इसका हमने टोकनाइजर को यहाँ पे हमने लोड कर लिया और हमने यहाँ पे मॉडल को लोड कर लिया है। यहाँ पे आप कोई भी मॉडल को फाइन ट्यून कर सकते हैं। इसीलिए मैंने आपको पहले यहाँ पे मेरा जो फर्स्ट मैंने आपको अर्लियर मैंने आपको बताया कि हम किसी भी ओपन सोर्स मॉडल को कैसे फाइन ट्यून कर सकते हैं, वो ये हमारा नेम होगा। बाकी स्टेप्स हर, हर किसी मॉडल के लिए बाकी स्टेप्स सेम होंगे, बट सिर्फ इस स्टेप के लिए मॉडल नेम चेंज होगा। तो अब हम चलते हैं तीसरे स्टेप की तरफ। तो तीसरा स्टेप है टोकनाइज द डेटा सेट। अब टोकनाइज हमने डेटा सेट को क्या करना है, टोकनाइज का क्या मतलब होता है? Tokenization is the process of converting raw text into smaller units. मतलब कि हम किसी भी एक रॉ कंटेंट को स्मॉल स्मॉल डिवीजन्स में डिवाइड कर रहे हैं, जिसमें हम एक वर्ड को सब वर्ड्स में डिवाइड कर सकते हैं, करेक्टर्स में भी डिवाइड कर सकते हैं, but in this case we are dividing the words into sub words, right? So for example, ये आपके एग्जाम्पल सामने है, what is the capital of France. तो हमने क्या किया, इन इस पूरे सेंटेंस को हमने वर्ड्स की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, ठीक। तो ये आपके डेटा सेट को टोकनाइजेशन जो है वो इससे एफिशिएंसी इंप्रूव होती है। फोर्थ स्टेप है हमारा, हमने Training Arguments को डिफाइन करना है। ये हमारे पास उसकी लाइब्रेरी है, ठीक है। यहाँ से हम ट्रांसफॉर्मर्स की मदद से हम Training Arguments को कॉल करके Training Arguments कर सकते हैं। आपने यहाँ पे अगर जो भी हमारे पास आउटपुट आपने शो करानी हो वो आपका रिजल्ट डायरेक्टरी के अंदर सेव हो जाएगा। यहाँ पे आपने epochs का क्या मतलब होता है कि पूरे डेटा सेट को ये तीन दफ़ा देखेगा।
सिक्स स्टेप है हमने ट्रेनर को इनिशियलाइज करना है। ट्रेनर से हमारे पास मॉडल आ गया। इस ट्रेनर के अंदर हमारे पास मॉडल जो हमने डिफाइन किया है, जो हमने आर्ग्यूमेंट्स पास किए हैं और हमने उसको ट्रेन करना है और ये वैलिडेशन करनी है, मींस ये ऑप्शनल है हमारे पास, इसको आप रिमूव भी कर सकते हैं, but as a proper thing we can do that. Six हमारे पास है फाइन ट्यून द मॉडल। ये हमारे पास एक प्री बिल्ट इन मेथड है ट्रेन, जिससे आप पास ट्रेनर जो है वो ट्रेन कर देगा विद these kind parameters मॉडल को। अब अब हमने मॉडल को सेव करना है, जो कि हमारे पास हमने यहाँ पे क्या किया कि save the model in this, ये हमारे पास save pre train is the built in method to save the model, right. और ये हमारे पास उसकी डायरेक्टरी है। अब इस डायरेक्टरी के अंदर आपके पास इस तरह आपके पास ये डायरेक्टरी क्रिएट होएगी। इस डायरेक्टरी के अंदर ये ये हमारे पास फाइल्स मौजूद होंगी जिनको हमें बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है, ठीक है। इस मॉडल को इवेल्युएट करना है विच इज स्टेप 8। तो हमने यहाँ पे क्या किया कि हमने यहाँ पे हमारे पास ही ऑप्शनल स्टेप है, बट एज फॉर ट्रेसिंग ये हमारे पास एफिशिएंट को इम्प्रूव करने के लिए उसकी ट्रेसिंग, उसकी इवैल्यूएशन के वो मॉडल सही भी काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, सिर्फ उसके लिए हम इसको यूज़ कर, करते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, इवैल्यूएट द मॉडल। तो हम इवैल्यूएट जो है वो बिल्ट इन मेथड है इवैल्यूएट करने के लिए मॉडल को, या जो भी आपने मॉडल ट्रेन किया है, सेव किया है, वो क्या सही, आ, आपको प्रोग्रेस दे रहा है कि नहीं। अब हमारे पास ये हो गया सारी मॉडल ट्रेनिंग। ये सारे स्टेप हमारे पास क्या हो गए मॉडल ट्रेनिंग के, कि हम किस तरह से मॉडल को, आ, पिक करते हैं, किस तरह से हम मॉडल को डेटा सेट तैयार करते हैं, किस तरह से हम मॉडल को ट्रेन करते हैं, सेव करते हैं, उसके बाद हम इसको इवैल्यूएट करते हैं। अब हमारे पास हमारे पास स्टेप 9 है। ये सिर्फ आपने जब फर्स्ट टाइम आपने मॉडल को यूज़, मॉडल को ट्रेन और मॉडल को फिट सारा कुछ कर लिया, तो अब आपने इस सारे को आप ये यूज़ नहीं हो, होगा। अब आप एक नई फाइल क्रिएट करेंगे और यहाँ पे सब आपने ये 3-4 लाइनों का कोड लिखना है जिससे आप अपने मॉडल को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप कोई भी इनपुट दें according to your fine tune data set और वो आपको उसका रिजल्ट नंबर्स में जनरेट करके देगा और फिर वो आपको डीकोड करके उसको जो भी आपकी, अ, लैंग्वेज थी जिसमें आपका डेटा सेट है उसी लैंग्वेज में आपको वो रिस्पॉन्स जनरेट करके देगा। All these steps are for fine tune the model and how to use that model. तो हमारे पास इस तरह से हम इस मॉडल को दोबारा से रीयूज़ कर सकते हैं। आई होप ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो। इसको इस वीडियो में कोई भी मसला हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much, bye bye.